सावर कर पर टिपडी मामले में गिरे राहूल गांदी अब NCP अध्यक शरत पवार ने दी यह दायत राहूल गांदी सावर कर पर टिपडी करने के बाद धिरते नजरा रहे हैं महरास्ट में एक नासिंद्य और दव ठाकरी गुट में इस पर कड़ी नाराजी जताई है एंजीपी प्रमुक शरत पवार ने गांधी परिवार को सला दी है कि उन्हें अब से विनाएक दामुदर सावरकर की आलोचना नहीं करनी चाहिए पवार ने सुमवार शाम कॉंगरेस अदेश मलिपाउजिन खरगे द्वारा आईजित राती भोज में विपक्षी नीताओं की बैठक की दौरान ये मामला उठाया पवार ने राहुल गांधी को सावरकर की आलोचना नहीं करनी की सला दी गोरतरव हैं सिद्ध ठाकरे की नीसरतु वाली सिस्थेना ने बैठक का बाईशकार किया था पवार ने कथी तोर पर राहुल से का कि उन्हें सावरकर की आलोचना नहीं करनी चाहिए जो माराश्ट में बहुत सम्मारिक व्यक्ति है क्योंकि यह राज में M.V.A. गठवंदन के लिए नुपूल नहीं होगा पवार ने यह भी बताय कि सावरकर कभी भी RSS के सदस नहीं थी और गांदी के वंसस को याद दिलाया कि गठवंदन के असनी लड़ाई BJP और PM नरेंग उमोदी के साख है कॉवरिस पार्टी के परमुक मलिकाजन खरगे पवार से सहमत दिखे कांसर संजराउत के अगले कुछ दिनों में खरगे से मिलने की संभावना है क्योंकि पवार ने परिसानियों को दियू कर लिया है क्योंकि वे गांदी है सावर कर नहीं का जवाब देते हैं सीम सिंथे ने कहा कि राहूल सावर कर बनने के उम्मीद नहीं कर सकते आपके पास ना तो जुनून है और ना ही बलदान की भावना राहूल को एक दिन जेल में रहना चाहिए जहां सावर कर 11 साल तक रही थे